डार्क विजुस्टेंज के लास्ट एपिसॉड के अंदर में देखा था कि हमें बताया जाता है कि किसरा से सेड्री और नॉर्मन ओसॉड जो नलेके रिलेशनिट में अच्छी तरह जाताई जिसमें नॉर्मन आजबन सेंटरी को पूरी तरीके से जो एक्स्प्लॉइट करने की कोशिश कर रहा होता है नॉर्मन आजबन उसको वो सुपर सोलडर सिरम दे रहेता है जिसकी जैसे उसके पास सबसे पहले शक्तियां आई थी और वो उसको दुबार से एक बार एडिक्ट बन जाता है और सी तरीके से नॉर्मन आजबन ने सेंटरी जैसे करेक्टर को अपने उंगले पर नचाना शूरू कर दिया था लेकिन ये कहानी जादा देर तक नहीं चली जैसा कि हमने देखा ही कि सीज के में इवेंट के अंदर किस तरह से सेंटरी अपना आपक हो बैठता है और मकमल तोर पे वाइड के अंदर ट्रांस्फॉर्म हो जाता है तो बिसिक लिए आज के इस एपिसोड के अंदर हम देखींगे कि सीज के में इवेंट के बाद डार्क वेंजस की सीरीज और उनके लोगों के साथ क्या क्या चल रहा है तो ये टारियन एक बहुत इंपॉर्टन रोल प्ले करने वाली है बाकी की डार्क वेंजस की टीम को आपके साथ समझाने के लिए तो अब आगे लिए एक सम्झाने के ब réseauxty बार्क व Teams diffी साथ के ले ट्यूर्ट Stunden कहानी की शुरुआद होती है रायकर्स आइलेंड मक्सिम्म सेक्यूरिटी पैनेटरी और अगर आप मेरी चनल पर कामिक्स को फॉलो कर रहे हैं खासकर नियू वेंज़र्स के तो आप इस आइलेंड को काफी बार देख चुके हैं नियुमिन जिसके कॉमिक की शुरुआदी इसी आरेंड सो थी जब सबसे पहली बार यहाँ एक ब्रेक आउट हुआ था और हम देखतें कि यहाँ एक हेलिकॉप्टर जो है आ रहा होता है डैक के उपर जिसके पीछे आरेंग मैं उड़ते वे और थोर आ रहा होते हैं और उस हेलिकॉप्टर से कुई और नहीं बलकि और आउसबॉण को लाए जा रहरा होता है जिसको छसवाख हतकरियों में बांदा हुआ होता है सब बेस्मेंट लेवल 7 आज से तुम्हारा नया घर होने वाला है और उस फ्लोर के उपर तुम से वक्यले प्रिजनर होगे कोई सवाल? नहीं, बहुत अच्छी बात है और इस तरह हम देखते हैं कि कैपटन स्टीव रोजर जो है अब उन्होंने वो मेंटल समाल लिया जो हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि वो जो हैं आप सेक्यूरिटी का काम करेंगे और वहीं पर आउसबॉन जो है कैपटन अमेरिका को बहुत गूर गूर के देख रहा होता है हम इसे कल शिफ्ट होते हैं एक दिन पहले जावाँ पर सीज का इवेंट हो रहा था और यह वही मुमेंट ने जो हमने सीज नंबर फॉर में देखा था जहां निक्प्यूरी बोलते हैं कि अपने अपने हाथ सर के पीछे कर लो अब तुम लोग वार क्रिमेर्स बन चुके ऑफिशली अगर तुम ने किसी ने भी हिलने की कोशिश करी तो हमें गोल इमारने का आदेश है लेकिन वही से विक्ट्यूरी हैंड बोलती है हाँ हम इस बारे में देख लेंगे निक्प्यूरी के तुम क्या करते हो हाँ शर्त लगा के कहता हूँ कि तुम लोग देखी लोगे लेकिन वही से विक्ट्यूरी हैंड बोलती है कि मैं सिर्फ अपनी कंट्री को सर्फ कर रही थी जैसा यहां पे हर कोई एक इनसान कर रहा है लेकिन वही से वो लोग बोलते हैं मेरे ख्याल से कहबी-कभी तुम्हें पता होना चाहिए कि कब तुम्हें अपना मुट्र करके रखना है लेकिन वही सम्द के कैप्टर अमेरिका ऑउस्बॉंग को यहां पे मारते वे ला रहे हुते हैं कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि तुम सब मुचस्तेशाई बात करो कि इसने जो क्राइम्स करें इसको इसमें चुखा नहीं énरिकन कोट के अंदर ये अपनी कीमत चुखाईगा और इसके बात जेल भी जाएगा और इस TV और alter में की टैख रही होती है और में मिस्माव्य उथ कर दो यहां से कैसे आ गई तो यह जो पकरने के लिए आगे निकलती है वह भागनी की कोशिश कर रही है लेकिन मैं उसको रोकती हूँ और शितर हम देखते हैं कि जब यहां पर हबर दबर मचती है तो वहीं पर बुल्जाई यानि के हौकाई जो है वह भागना शुडू करता है और वो दूना अलग अलग डायक्शन Αमयरेक ने बहागरे होते हैं एक को कैपटेन・ 검ी माइरिक का बेता है लेकिन फुर लेंख उन्गी शील्ड पायर लेता है लेकिन lawyer चाहिए please तो वही से captain बोलते हैं मैं बहुत अच्छे से जानता हूं कि तुम कौन हो commander हैंड वही से victoria हैंड captain को गूर गूर के देख रही होती है और इस तरह हम यहां से ब्रॉक्स्टान में street से दर शिफ्ट होते हैं जाप बुलवरीन को पर बेज़ा गया था यानि कि डार्क बुलवरीन को जो कि डार्क के वेंजस का है और हम देखते हैं यहां पर हर तरह मार्शल लौ लाग चुका है प्रेजिडन ने पूरी पूरी मिलिटरी को यहां पर बेज़ दिया और सारे के सारे हमर एजिट्स को कंफेसिकेटरिट कर लि देख रहा होता है और खामुशी से वो एक सोल्जर को मार देता है और उसके बाद वो उसी सोल्जर का गैट अफ करता है और उन्हीं के वेंड में से आके पर पीछे बॉम जोड़के आगे की तरफ बढ़ जाता है तो इस तरह मैं बता चल रहा है कि वूलवरीन के बेटर ड पादर एरीस सान अफ द्यूस वो एक बैटल के अंदर माले गए हैं जैसा वो हमेशा से चाहा करते थे तो इसी तरह अब उनके जाने के बाद जो कुछ भी उनका था अब वो तुम्हारे कांदों पे आ जाता है और इस तरह में देखतें के वहां पे थोड़ जो है एरीस ग मौत हो जाना मुझे बहुत ही बड़ा सद्मा लगा था लेकिन ये सीन दिखाके माविलों ने इस बात को सिगनिफाइ करा है कि उसकी मौत कुछ चोटी मौत नहीं ती बलकि उसको आगे जाकर याद रखा जाने वारा है और वहीं से थार उसका एक्स उसको पास करते हुए बोलता है कि वो एक माईटी वालियर था उसका दिल एक शेयर की तरह था जब तुम बड़े होगे होफुली तुम बहुत जल बड़े हो तो तुमें तब जाके इस बात के बारें बता चलेगा कि तुम्हारे फादर जो हो पहाड़ों थको हिला सकते थे ताकि तुमें कुछ ना हो सके उन्होंने तुमें प्रोटेक्ट करते हुए अपनी जान गवाई है लेकिन वहीं से वो बोलता है कि मेरे फादर एक सन अफबिश्ट है तो वहीं से हर थो और बोलता है क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें यहां से रिकाल के नियू अलमपस ले जाँ तुमारे प्रोस कहता कि नहीं मुझे नहीं लगता कि मुझे वहाँ जाना चाहिए जैसा तुम्हारे फादर चाहते थे तुम भी बिल्कुल वैसा ही चाहते हो लेकिन यह डिसीजिजन तुमारा है यंग प्रेंस अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें ले जाँ या तुम्हारा माइ दे रहा हूँ और मैं तुम्हें मश्वरा यही देना चाहूँगा कि तुम भी कुछ ऐसा ही करो जैसा तुम्हारा फादर चाहते थे तुम वैसे पनी जिन्दगी गुजारो उससे उनको बहुत खुशी मिलेगी और वहीं से हम देखते हैं कि थार चले जाता है और निक फ्यूरी बोलते हैं कि देखा बचे इसी जैसे मैं तुम्हें उस फाइट के अंदर ले जाना नहीं चाहता था तो फोबोस बोलता है कि मैं उनको बचा सकता था तो नीक क्यूरी बोलते कि नहीं बेटे इससे कोई फर्थ नहीं पड़ता है तुम्हारे वाँ होने से भी कुछ नहीं हो बाता और वैसे भी हम जब वहाँ पहुचे थे तो उससे पहले ये सब हो चुका था जोड़ परी जिसने जो जो गुना की हैं उन्स सब को उनकी सदा मिल रही है और इस तरह हम यहांसे शिफ्ट होते हैं विक्टोरिया हैंड के पास जोकर डिटेंशन रूम केंदर बैटी होती है और कैप्टन आते हैं और बोलते हैं कि मिस हैंड कि आप जानती हैं कि मैं कौन हूँ तो वो कहते हैं हाँ मैं जानती हूँ आप कैप्टन अमेरिका हैं तो वो कहते हैं कि मुझे कैप्टन रोजर्स के नाम से बलाया जाए क्या इससे पहले हम कभी इन परसन मिल चुके हैं तो विक्टियोरी बोलती के नहीं मैं सिर्फ शील के अंदर एक अकाउंटेंट ही हुआ करती थी जिस वक्त मतलब आप लास टाइम जिन्दा थे तो कैप्टन बोलते के वैल ये तो बहुत इच्छी बात है मैं आपके बारे में बहुत सारी चीज़े पढ़ रहा था और मैं ये भी जानता हूँ कि आपने आउस्बॉन का साथ काफी लंबे अरसे से दिया है आप जान दी थी कि उसने वेंडर्स के टीम के अंदर उसने किस किस लोगों को उठा है तो मैं ये जान नहीं पा रहा हूँ कि तुम जैसे समझधार लड़की जिसके पास दला दला दिमाग है वो इस ट्विस्टिड और टेंटिड रियलिटी के अंदर कैसे फच गई क्या तो मुझे समझा सकती है कि तुम्हारी जैसी लड़की आउस्बॉन के साथ कर क्या रही थी तो कहती है कि मुझे वहाँ पे उसको सर्फ करने के लिए बुलाया गया था तो कैप्टन बोलते है कि अजैसे इनसान को भी तुम सर्फ करना चाती हो तो विक्टोरी बोलती के देखें मैं आपसे ये बात कहीं रहती हूँ आज जब मुझे हाइड किया गया था तो मैं संद्रगी के अंदर कोई डिफरेंस पैदा करना चाहती थी और मुझे वाकी में लगा कि अगर मैं इस तरह के बड़े आदमे के साथ रहूंगी उसको अपने मशवरे वगरा दूँगी जिसके पास एक एजेंडा है जिसके पास पावर है तो हो सकता है कि मैं इस दुनिया के अंदर एक डिफरेंस क्रियेट कर सकूँ तो कैप्टर मुलते के सारी के सारी फाइल्स पड़ी है तुमने जो जो रिपोर्ट बनाई उन सबको पढ़ा है और इस वक्त मैं बिलकुल यह कहना चाहूंगा कि तुम्हारे दिल के अंदर जो सोच आ रही है जो तुम्हारा दिमाग घलत चीजों को सोच रहा है वो बिलकुल गलत है तो वहीं से विक्टॉरिया बोलती है सर इसका क्या मतलब है तो वो बोलते हैं कि तुम एक पेट्रॉइड हो तुम एक एकसेप्टनल सोलजर हो तुमने कुछ गलत नहीं करा है बलकि तुम सिभ इस कट्री के लोगों को सर्फ करना चाहती थी ती मैं तुम से दुबारा भी यही एकस्पेक्ट करूँगा तो विक्टॉरिया बोलती है इसका क्या मतलब है सर तो वहीं से कैप्टन खड़े हो तो उसको सल्यूट करते हुए बोलते हैं कि एक लंबा वीकेंड लो शावर लो और अपने आपको होल करो और हाँ अपने पैरें कि एज़ेंट बन सकती है वो एक सबर्दस किसमी सीकरेटरी बन सकती है लेकिन मुझे इसकी सेकरेटरी बनी हुई थी जरसल वो इनसान घलता इसमें विक्टॉरिया की को फिस खालती नहीं थी और शीतर हम देखते हैं कि यहां से आस्बॉन को जो है उसके पिंजरे में ले जाए जा रहा हुता है आई मीन जेल के अंदर वहां पे थौर और आइरनमैन उसको खड़े वे देख रहे होते हैं तो मैंसे आस्बॉन को आवाज आती है कि वैल मैं ये बात तो जरूर कहूंगा आस्बॉन के तुम्हें सारा की सारी चीज़ का क्रेडिट मिलता ही है मतला जब तुम चीज़ों को बिगाड़ने का सोचते हो तो चीज़ें बहुत बुरी तरीके से बिगड़ जाती है तो यहीं से आस्बॉन मोलता है कि तुम चाहो मेरा जितना मजाग उड़ाना चाहो उड़ालो लेकिन सच तो यही है और तुम भी इस बात को जानते हो कि मैं बिलकुल ठीक था यह दुनिया एक मैस बन चुकी है इस दुनिया को मेरी जरूरती ठीक करने के लिए मैं उसको कर रहा था और मैं कर भी सकता था यह दुनिया एक पागल खाता जिसके अंदर म्यूटेंट, टेरिडिस, साइकोस, एलियन्स और मॉस्टर्स भरे हुए है हर कोई अपनी पावर्स का क्लैश कर रहा है और यह दिखाना चाहता कि कौन किस से बहतर है हर एक सेकंड रुदाना यही हो रहा है लोग जो इंक कॉस्ट्यूम पेंटर डिसाइड कर ले थे हैं कि वो हमारे सर्वाइवर हैं वो दुनिया को बचाने की खुद से ही कोशिश करते हैं जब कि उनको किसी ने यह करने के लिए कहा नहीं होता है लेकिन क्योंकि उनके पास शक्ति हैं उनके पास कॉस्ट्यूम है तो उनका जो दिल चाहेगा वो वो करेंगे वैल मैं तुम्हें बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि यह दुनिया जो है एक दिन जरूर खतम होगी एक्चली यह बहुत बुरी तरीके से एक्स्प्लोर्ड होगी इसकी शुरुआत किसी भी तरीके से हो सकती है हो सकता है कि एक गलत म्यूटेंट क्रियेचर किसी से पंगा आके ले ले और एक बहुत बड़ी जंग शिड़ जाएगी और ये सब होगा किसी चीज चीज के लिए ने इसका कोई मकसद नहीं है इसके कोई ज़ाद नहीं है लेकिन फिर पिर भी इन्टियन्ट सब कुछ बरबाद होजाएगल। और मैं इस तरह की इसकरी सारी प्रॉपलम्स को फिक्स करना चाह रहा था जो कभी हो सकती है उन प्रॉब्लम्स को वैपन होने से पहले ही मैं रोग देना चाहता था मैं ये बात बहुत अच्छे तरीके से जान चुकर हो कि मुटेंट्स एक दिन दुनिया में राइज अप होंगे और वो हम सब को मार दालेंगे मैं इस चीज़ को भी जानतौँ कि प्रक धूर और रिषाकर करना है और देखना वो ऐसा करके ही रहेगा मैं इस बात को भी जानतौँ कि पनीशेड एक दिन делает जो किसी खलित इनसान को मार देगा जिसके जरिए एक चेन आफ इवेंट शुरू हो जाइगा और वो नीकली रिवेंट को ट्रिगर कर देगा और मैं इस बात को भी जानता हूँ कि अपने आप को जो लोग हीरोज बलाते हैं वो कभी इसी चीज़ के अंदर कूछ जाएंगे जिसको वो फूरी तरीके से नहीं समझते हैं और कुछ ऐसा कर देंगे गलत जिसके जरीए ये दुनिया इनसानों के रहने के काबिली नहीं नहीं रहीगी मैं जानता हूँ विक्टर वॉंडू में एक ना एक दिन अपने पैरों के नीचे इस दुनिया को कुछलने की कोशिश जरूर करेगा वह इसे ग्रीन गॉबिन बोलता है ओ बूहू लेकिन आजबन बोलता है कि मुझे अकीरा छोड़ दो लेकिन वो बोलता है कि नहीं मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता हूँ अब हम दोनों यहां हमेशा फस के रहेंगे इसके टोटल 16 इशूस थे जिनको हमने पूरी तरह की से अपने चैनल पे शेयर किया है इसके इशूस की शुरुआत होती डार्क रेन के एवेंट के अदर से और इसकी स्टूरी लाइन जो है कुछ आटोपिया के इशूस के अंदर भी कनेक्टेट थी और अब फाइनली सीच के बाद ये सारी के सारी इशूस खतम होते हैं ये टीम नॉर्मन आउसबॉन के साथ शूरू हुई थी उसने इस टीम को बनाया था और अब ये खतम भी नॉर्मन आउसबॉन के साथ ही हुई है लेकिन इसके आखर में हमें बहुत सी नई चीज़े देखने को मिली है हमने देखा कि डार्क अविंजर्स की टीम के जादतर मेंबर जैसे के वेनम, मिसमाविल, हौकाई इन सब को गॉर्मन ने पकड़ लिया है इनको कैद कर लिया गया है इसके बाद इसका मकसद यही है कि वो लोग एक जैल के अंदर रहने वाले है साथ इसके लावा हमने यह देखा कि डार्क उलवरीन वो जो है कैद नहीं हो सका और बलके वो एक रन पे निकल चुका है और वो दुनिया से छुपता फिर रहा है तो उसके एडवेंचर हम आगे कंटीनियू करेंगे और देखेंगे कि वो आगे जाके अब क्या करने वाला है क्योंके वो भी एक इंटरस्टिंग और कूल करेक्टर है इसके बाद अगर हम आउस्बॉन की बात करें तो हमें यहाँ पर यह दिखाए जा रहा है कि आउस्बॉन को भी एक जेल के अंदर डाल दिया गया है और वहाँ पर वो ना जाने कब तक रहने वाला है लेकिन आप जानतें कि कोई भी इनसान कॉमिक्स के अंदर खास कर जेल में बहुत जादर टाइम तक के लिए रहता नहीं है लेकिन हमें यहाँ पर जाएक इंपॉर्टन बात बताए गई है इन दी एंड वो यह बताए गई है कि आउस्बॉन यहाँ पर यह सारा का सारा ब्लेम जो है यह सारी की सारी बातें वो अपने ऑल्टरनेट इगो क्रीन गॉबलेंट से कर रहा है तो इसका मकस्द यह है कि हमें यहाँ पर यह बताई जा रही है कि आउस्बॉन जरह सल एक अच्छा आदमी था वो दुनिया को ना चाहता था वो दुनिया को ठीक करना चाहता था लेकिन उसके दिमाग पर टीभी गॉबलेंट है उसने औउस्बॉन को जोई गलत काम कर ने पर लीट किया है और उसी की बात सुनने के अजासे वो आज जेल के अंदर है लेकिन मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि यह सेम वही सीने जो के सेंट्री और वॉइट के बीच था कि सेंट्री अच्छा काम करता था और कोई भी बुरा काम वो वॉइट के उपर डाल देता था और इस तरह नॉर्मन आउस्बॉन का भी यही मसला है कि वो कोई काम अच्छा करे तो वो उसने किया है और कोई काम घलत करे तो भाई वो मैंने नहीं करा वो किरीन गॉबलेन ने करा है जबकि वो दोनों लोग एक ही शक्स हैं तो इस सूरत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आउस्बॉन यहां पूरा पूरा एक विलन है अब अगर हम आउस्बॉन की बात कर रहे हैं और इसको हम फाइनली आज आखरी बार देख रहे हैं तो मैं आउस्बॉन के करेक्टर के उपर थोड़ी सी बात आप लोगें के साथ करना चाहूँगा क्योंकि आउस्बॉन का करेक्टर पूरे के पूरे डार्क रिंग इंदर एक बहुत ही जादा सबरदस और सेंटरल पॉइंट रहा है और मैं यह ज़रूर कहना चाहूँगा और उसके बाद सही कदम उठा कि उसने सारी सारी पावर अपने कबजे में ले ली और उस पावर का इस्तमाल करके वो इतना उपर तक निकल गया और उसने निकलने के बाद कुछ ऐसी हरकते करी हैं जो कि बहुत ही विलनस थी जिसमें खासकर मैं बात करना चाहूँगा जो हमने डार्क स्पाइडर मैं की स्टूरिय शेयर करी थी जिसमें पीटर पाकर जिसमें उमने देखा था वो अपनी बेटे की गल्फरेंड हैरी आसब़ॉन की गल्फरेंड को ही प्रेगनेंट कर दे कि उससे अपना बच्चा करता है तो वो चीज बहुत जादा डार्क थी मेरी सूरत में और वाकी में डार्क रेंज हो था वो सिर्फ नाम कर डार्क नहीं बलकि एक बहुत ही डार्क एरा था इस पूरे के पूरे कामिक्स के अंदर और वो सब हमें मिल सका नॉर्मान आउस्बॉन की वज़ा से ही तो मैं यहाँ पर आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि ऐस अ विलन हमें नॉर्मान आउस्बॉन को एप्रिशेट करना चाहिए और मैं तो यह भी कहूँगा कि जैसे कि अब होके रह गए होंगे तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको यह मेरी सीरीज कैसे लगी है मैंने इसको काफी जादा महीनत से शेयर करा है पूरी की पूरी टाइम लाइन बनाई है और आउस्बॉन की करेक्टर के बारे मैं